Hello aspirant, welcome to all of you on crack now. Crack now पे मैं जय सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। बच्चों, आ, आप लोग का जिस तरह से रिस्पांस रहा है इस सीरीज में, इस प्रोग्राम में, मेंस answer writing सीरीज में, वह हमें देखकर काफ़ी उत्साह होता है कि आप लोग दिन ब दिन काफ़ी संख्या में हमसे जुड़ रहे हैं और अपने आंसर को हमें लिखकर और आपको जो रिव्यू मिल रहा है हमारी तरफ से उस पर हमें सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। तो उसी श्रृंखला की अगली कड़ी में आज का क्वेश्चन हमारा है, जिसमें हम क्वेश्चन देखेंगे और उसके आधार पर जो एक जनरल पॉइंट होते हैं कि उस क्वेश्चन को किस प्रकार से डील करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए, उसके संदर्भ में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं कि आज का क्वेश्चन क्या है और किस प्रकार से हम उसको गो थ्रू करेंगे। उसके पहले आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने स्टडी जोन में शेयर कर दीजिए, ताकि हमारा यह उत्साह आप लोग को और संख्या में जोड़कर आप लोग के सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सके। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन आपका है कि analyse the causes of floods in Bihar and suggest measure for effective disaster management and mitigation. क्योंकि बिहार में बाढ़ की समस्या जो है वह आवर्ती है, वह सतत रूप से हर साल देखने को मिलती है। उसका क्या रीज़न है, किस पैटर्न को फॉलो करते हुए बाढ़ जो है किस प्रकार से आता है और क्या-क्या रीज़न है, उसको हम डिस्कस करेंगे। और क्वेश्चन में जो पूछा गया है आपके कि बिहार में बाढ़ के कारणों का विश्लेषण करें और प्रभावी आपदा प्रबंधन और शमन के उपाय सुझाएं। तो क्वेश्चन आपका एक जनरल हिट टॉपिक है और इस पे क्वेश्चन आए दिन जो हर साल जो है कमीशन लगभग लगभग किसी न रूप में पूछता है। तो आपको सबसे पहले क्वेश्चन का जो बेसिक थीम है उसको पकड़ना होगा। तो बाढ़ के जो कारण है उसको आपको देखने होंगे कि बिहार में बाढ़ के कारण और उसका जो आपदा प्रबंधन के लिए और शमन के लिए क्या उपाय हैं उसको आप बता आपको बताना है। तो जिस प्रकार से हम देखें कि बिहार में बाढ़ जो है एक आवर्ती प्रक्रिया है या कह लीजिए कि आवर्ती घटना है जो हर साल घटती घटित होती रहती है। तो इस संदर्भ में अगर देखें तो यह काफ़ी संख्या में वहाँ की जो कृषि है, वहाँ की अर्थव्यवस्था है, लोगों को एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तक माइग्रेट कर देती है। तो यह काफ़ी समस्या भरा जो है एक घटना होती है जिसमें लोगों का जनजीवन जो है वो प्रभावित होता है। तो इसके कारणों को समझना और आपदा प्रबंधन के लिए क्या-क्या उपाय सुझाए जा सकते हैं उसके संदर्भ में अपने विश्लेषण को देखेंगे।
तो जो अगर हम देखें जो सबसे बड़ी चीज़ कि बिहार में बाढ़ के कारण क्या है, तो किसी भी राज्य में, किसी भी क्षेत्र विशेष में बाढ़ का कारण आप उसकी जो क्षेत्र विशेष की संरचना है उसको आप कह सकते हो। जैसे अगर आप एक जनरल आइडिया लगाओ इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में, तो आप ये जानते हो कि वहाँ पर नदियों का जो बहाव होता है वह नदियों का बहाव किस प्रकार से होता है, ढलान के रूप में किस प्रकार से नदियाँ एक जगह पानी को एकत्रित करती हैं और वहाँ पर बाढ़ को लाती हैं। इसके अलावा आप मानसून पर जाएंगे कि मानसून की स्थिति वहाँ पर क्या है, किस प्रकार से वर्षा का पैटर्न है और क्षेत्र की टोपोग्राफी क्या है। ये सारी चीज़ों का अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया है तो आप अपने आंसर को जो है एक मिला जुला आंसर लिख सकते हो। लेकिन आपका काम यहाँ पर मिला जुला आंसर नहीं लिखना है। यहाँ पर आपको स्पेसिफाई होके जो रीज़न है, कम से कम चार से पांच रीजन, छह रीजन आपको गिनाने पड़ेंगे, बताने पड़ेंगे कि ये ये रीजन इसके हो सकते हैं। तो आपको वो रीजन जो है स्पेसिफिक पैटर्न में देना है। और इसके अलावा फिर आपके सुझाव क्या हो सकते हैं, किस प्रकार से क्या पॉलिसी बनाई जा सकती है, सरकार के क्या एफर्ट रहे हैं और किस प्रकार से हमने वहाँ पर बाढ़ को बाढ़ को नियंत्रित किया है। क्योंकि जब यह समस्या आवर्ती है, यह समस्या हर साल घटित होती है, तो सरकार के कुछ प्रयास जरूर रहे होंगे कि इस बाढ़ से होने वाली जो कैजुअलिटीज़ हैं, जो नुकसान है, जो हानि है, उस पर प्रबंधन किया जाए, उसको किसी न किसी रूप से कम किया जाए। तो देखेंगे कि हम क्या-क्या पॉइंट हो सकते हैं। यही आपके आंसर का सार होगा। जब आप इन सारी चीज़ों को एक्यूमुलेट करके प्रेजेंट करोगे तो वही आपका एक विस्तृत आंसर होगा इस क्वेश्चन के संदर्भ में। तो देख लेते हैं कि बिहार में बाढ़ का कारण क्या-क्या है, क्योंकि कारण आपसे पूछा गया है कि बिहार में बाढ़ के कारण का विश्लेषण कीजिए। तो जो सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पर मानसूनी बारिश, जब आप जाओगे देखोगे तो वर्ष विशेष में यहाँ की जो मानसूनी बारिश है, मानसूनी बारिश जो है वह बेसिकली यहाँ का जो खास करके जून से सितंबर तक का माह जो होता है वह कहीं ना कहीं लगातार भारी बारिश और वर्षा करता है, जिसके कारण नदियों में बाढ़ आ जाती है और जो निचले जो इलाके हैं यहाँ के, जो क्षेत्र में देखा जाए तो जो निचले इलाके हैं वह बाढ़ ग्रसित हो जाते हैं। तो पहला कारण है कि यहाँ पर जो मानसूनी बारिश है वह काफ़ी प्रभाव डालता है यहाँ के बाढ़ को ले आने में। तो आपका पहला कारण है मानसूनी बारिश, जिस पर आप अपने पैटर्न को जब क्वेश्चन को विस्तृत करेंगे तो लिख सकते हैं। दूसरा है नदी का बहाव। देखिए, जब किसी नदी का फ्लो होता है तो वह नदी किस पैटर्न से और उसका निस्तारण कहाँ पे हो रहा है, कहाँ जाके मिल रही है, इसकी बहुत बड़ी भूमिका हो जाती है। तो अगर हम देखें तो राज्य में जो है गंगा, गंडक और कोसी जो नदियां हैं वह जो है इस राज्यों से, इन नदियों से घिरा हुआ है। वहाँ पे गंडक, कोसी और गंगा जैसे नदियों से यह राज्य घिरा हुआ है। तो यहाँ पे मानसून के दौरान जो है यह नदियाँ उफान पर होती हैं और उफान से तात्पर्य यह होता है कि इसमें वर्षा की मात्रा अधिक होती है और इस वजह से यहाँ पर जो बाढ़ है वह काफ़ी तीव्र गति से अपना प्रदर्शन करता है, तीव्र गति से यहाँ पर प्रभावी होता है। तो दूसरा जो है यहाँ पर नदी का बहाव, उसको आप पॉइंट के रूप में अपने लिख सकते हैं कि नदी के बहाव में जो आपका, जिसमें आप खास करके मेंशन करोगे, गंडक हो गई, कोसी हो गई, कोसी नदी और इसके साथ ही गंगा नदी। मानसून के दरमियान इनका जो इनका जो एक पैटर्न होता है वह काफ़ी भयावह होता है। पानी की मात्रा इसमें, पानी वॉल्यूम के अकॉर्डिंग पानी की मात्रा इसमें ज़्यादा होती है, तो यह उफान पर होती है मानसून के दौरान, इसलिए बाढ़ का कारण यह नदियाँ बनती हैं। इसके अलावा वनों की कटाई, वनों की कटाई आप देख लीजिए कि डेवलपमेंट के लिए, इंडस्ट्री स्टेब्लिश करने के लिए या फिर आवास के लिए वनों की कटाई की जाती है। इससे वर्षा का पैटर्न जो है वह बाधित होता है, अनियंत्रित वर्षा होती है जिसमें आपकी वर्षा कम भी हो सकती है, वर्षा अधिक भी हो सकती है। तो वनों की कटाई एक मेन रीज़न है किसी क्षेत्र में बाढ़ लाने के लिए। इसके अलावा वनों की जो भूमिका होती है वह चूँकि वन जो होते हैं जड़ों के, जड़ों से पकड़े रहते हैं, तो जो पानी का बहाव होता है उसको रोकने में वह कारगर होते हैं। अगर वन रहेंगे ही नहीं तो पानी का जो फ्लो होगा वह तीव्र गति से होगा और क्षेत्र विशेष को ज़्यादा प्रभावित करेगा। तो वनों की कटाई जो है यह भी एक रीज़न है वहाँ पे बाढ़ लाने में, वनों की कटाई। वनों की कटाई यह भी एक रीज़न है वहाँ पर बाढ़ लाने में। इसके अलावा अगर हम देखें तो जो बेसिक चीज़ में आएंगे तो गाद और जो नदी के मार्ग में परिवर्तन, क्योंकि सिल्टेशन वहाँ पर होता रहता है, विभिन्न प्रकार की जो जो नदियाँ हैं यहाँ पे और पानी के बहाव के माध्यम से विभिन्न प्रकार के गादों का वहाँ पे इकट्ठा करती रहती हैं, गादों को इकट्ठा करती हैं, जिससे एक ऊंचा टीला टाइप का बन जाता है। तो पानी का जो फ्लो होता है, पानी का जो बहाव होता है वह बाधित होता है। जब पानी का फ्लो एक नियंत्रित रूप में नहीं बहेगा, एक निश्चित मार्ग में नहीं बहेगा, तो वह अपने लिए कहीं ना कहीं तो रास्ता ढूंढेगा कि वह पानी वहां से जा सके। तो आसपास के जो क्षेत्र हैं, नदी के आसपास के जो क्षेत्र होते हैं, वहां पर पानी का बहाव होने लगता है और वह क्षेत्र बाढ़ से ग्रसित हो जाता है। तो गाद और नदी के मार्ग में परिवर्तन जो है यह भी एक रीज़न है आपके बिहार में बाढ़ लाने के लिए। गाद और नदी के मार्ग में परिवर्तन। इसके अलावा अगर हम देखें तो खराब जल निकासी की जो अवसंरचना है, अगर जो वर्षा का पानी एकत्रित हो जा रहा है कहीं पे, उसके प्रॉपर उसके सुदृढ़ निस्तारण की व्यवस्था नहीं है, तो वह पानी कहीं ना कहीं इकट्ठा होगा और आसपास का जो क्षेत्र है उसमें प्रभावी होगा, उसमें अपना जो उग्र रूप है वह बाढ़ के रूप में प्रस्तुत करेगा। तो कहीं ना कहीं एक प्रॉपर स्ट्रक्चर और संरचना भी बाढ़ के लिए उत्तरदायी होती है अगर इनकी कमी हो तो। तो हम देखते हैं कि खराब जल निकास जो अवसंरचना है उसके कारण भी बाढ़ जो है वह आता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि खराब खराब जल निकासी अवसंरचना। तो ये तो आपके कारण हो गए जो बाढ़ लाने के लिए प्रभावी होते हैं बिहार में, जिसमें मानसूनी बारिश आपने देखा कि किस प्रकार से मानसूनी बारिश जो है वह इफेक्टिव होता है। नदी का बहाव अगर वह उफान पर हो, और ख़ास करके गंडक, कोसी और गंगा नदियां जो हैं वहाँ पर उफान पर होती हैं मानसूनी सीज़न में, तो बाढ़ का रीज़न बनता है। वनों की कटाई किस संदर्भ में बाढ़ को लाती है उसके संदर्भ में हमने बात की। गाद और नदी के मार्ग में परिवर्तन भी बाढ़ को बढ़ावा देता है, और खराब जल निकासी अवसंरचना। ये पांच पॉइंट हैं जो आप मेंशन कर सकते हो। इसके अलावा आप अगर कोई और पॉइंट ऐड करना चाहते हो जो आपको लगता है कि इस क्वेश्चन के संदर्भ में यहाँ पर फिट बैठेगा, तो आप अपने आंसर को प्रस्तुत कर सकते हो। अब क्वेश्चन के दूसरे पार्ट पे आते हैं जिसमें पूछा गया है कि आपदा प्रबंधन एवं न्यूनीकरण के क्या उपाय हैं। तो बाढ़ के संदर्भ में आपदा प्रबंधन, बाढ़ के संबंध में आपदा प्रबंधन और न्यूनीकरण के क्या उपाय हैं, न्यूनीकरण के उपाय।
एक जनरल पर्सपेक्टिव देखें तो किसी भी जो आपदा होती है, कोई भी आपदा होती है, उसके प्रबंधन के लिए क्या चाहिए? आपको जो एक अर्ली वार्निंग सिस्टम चाहिए होता है कि अगर बाढ़ जैसी घटना होने वाली है तो उसके संदर्भ में जो मानसून वेत्ता हैं, जो पर्यावरणविद हैं, या फिर जो हमारी जो रिसर्च एजेंसी है, वह किस प्रकार से पहले ही एक अलर्ट जारी कर दे ताकि जो वहाँ के लोग हैं वहाँ पे वहाँ से माइग्रेट होके वहाँ से हट कर अपने जान माल की सुरक्षा कर सकें। तो अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है वह प्रारंभिक जो चेतावनी प्रणालियाँ हैं वह किस रूप में प्रभावी हो सकती हैं, वह काफ़ी कारगर होती हैं, उसके संदर्भ में है। इसके अलावा बाढ़ क्षेत्र जोनिंग, बाढ़ क्षेत्र जो जोनिंग से तात्पर्य यह होता है, पहले आप पॉइंट को लिख लीजिए। पहला यह है कि आप जो है कि अर्ली वार्निंग सिस्टम जिसे कहते हैं, आप इंग्लिश में लिख सकते हैं अर्ली वार्निंग सिस्टम, जिसे हिंदी में कहते हैं प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली। ये इस रूप में भी होता है, प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली, प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली। तो घटना होने से पहले, बाढ़ आने से पहले ही एक चेतावनी के रूप में अलर्ट जारी कर दिया जाता है, जिससे बाढ़ से होने वाले जो नुकसान है उसको कम किया जा सकता है। बाढ़ क्षेत्र जोनिंग जो है उसमें बेसिकली बाढ़ क्षेत्र जो बाढ़ प्रवण जहाँ पे बाढ़ की जो बारंबारता है, बाढ़ अधिक रूप से प्रभावित होता है, वहाँ पर सख्त जो नियम है उसकी पहचान कर उन्हें लागू करना चाहिए कि यहाँ पर इस रूप में होना चाहिए कि उस क्षेत्र में लोगों की एंट्री को आप आवाजाही को रोक सकते हैं, वहाँ कोई निर्माण कार्य, खनन कार्य संबंधी जो होते हैं उसको आप रोक सकते हैं। तो इसके लिए एक नियम निर्देश बनाए जा सकते हैं बाढ़ क्षेत्र जोनिंग में। तो बाढ़ क्षेत्र जोन का निर्माण करना, बाढ़ क्षेत्र बाढ़ क्षेत्र जोनिंग, इसका निर्माण करना, इसके माध्यम से जो है उस क्षेत्र को स्पेसिफाई कर दिया जाता है बाढ़ प्रोन एरिया के लिए, तो वहाँ पर लोगों की जो आवाजाही है उसके सम, उसके संदर्भ में नियम बनाए जा सकते हैं। इसके अलावा बाढ़ रोधी जो बुनियादी ढांचा है उसका निर्माण करके कि आप एक पुल संबंधी संरचना या ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बना दें कि बाढ़ की जो मार है या बाढ़ के जो बहाव है उसको कम करने के संदर्भ में आप देखेंगे कि जो कोस्टल एरियाज हैं वहाँ पर ये अधिकतर बनाए जाते हैं। तो यह प्रक्रिया वहाँ भी अपनाई जा सकती है जहाँ पर बाढ़ अधिक रूप से प्रभावी होता है। तो बाढ़ रोधी जो बुनियादी ढांचा है जिसमें पुल बना सकते हैं आप और एक पट्टी बना सकते हैं उस क्षेत्र में। तो तीसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं बाढ़ संबंधी बुनियादी ढांचों का निर्माण, बाढ़ संबंधी बुनियादी ढांचे का निर्माण, यह काफ़ी कारगर उपाय साबित हो सकता है। इसके अलावा एक कम्युनिटी प्रिपरेशन करना होगा। कम्युनिटी प्रिपरेशन से तात्पर्य होता है सामुदायिक तैयारी जिसे कहते हैं। सामुदायिक तैयारी आप इस रूप में समझ सकते हैं कि लोगों को बाढ़ संबंधी जो घटनाएं हैं, बाढ़ संबंधी जो नुकसान है, उसके संदर्भ में लोगों को प्रोएक्टिव करना। तो यह कहीं ना कहीं काफ़ी लाभदायक होता है सामुदायिक तैयारी में कि लोग इकट्ठा होकर उसके प्रति रिस्पॉन्सिव होते हैं। तो सामुदायिक तैयारी जो है यह काफ़ी महत्वपूर्ण पार्ट है इसका, जिसमें आप बाढ़ से होने वाली घटना जो समस्या है, नुकसान है, उसको कम कर सकते हो। तो सामुदायिक तैयारी इस रूप में काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। जैसा आपको देखने को मिलेगा कि हाल फिलहाल में जो सुनामी संबंधी घटनाएं हुई हैं, वहाँ पर यह प्रक्रिया काफ़ी आसान होती है और ट्रेनिंग एक प्रॉपर जो मॉक ड्रिलिंग करके लोगों को अवेयर किया जाता है। तो सामु-, सामुदायिक तैयारी के रूप में यह काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा पर्यावरण बहाली, पर्यावरण बहाली से तात्पर्य यह होता है कि जो वनों की कटाई हो रही है उसके मात्रा को कम किया जाए और नए वनों के पुनर्निर्माण के लिए नए पेड़ लगाए जाएं, ताकि पेड़ जो होते हैं वह बेसिकली मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से पानी का जो बहाव होता है उसको नियंत्रित करते हैं। तो पर्यावरण बहाली जो है इसमें वनों को लगाना, नए नए पेड़ों को लगाना और लोगों को तैयार करना एक रिस्पांस देने के लिए, रिस्पॉन्सिव होने के लिए या फिर उस प्रबंधन के लिए जो बाढ़ संबंधित हानियाँ होती हैं, बाढ़ संबंधित नुकसान होते हैं। तो पर्यावरण जो बहाली होती है, पांचवा पॉइंट आप पर्यावरण बहाली के रूप में लिख सकते हो। पर्यावरण बहाली। देखिए बच्चों, बेसिक ये है कि इस, इस, इस सीरीज का तात्पर्य ये है कि आप अपने अंदर जो राइटिंग स्किल है उसको डेवलप कर सको। हम तो आपको कंटेंट दे देंगे, हम बता देंगे कि आप ये पॉइंट लिख सकते हो, लेकिन अगर आप इस पॉइंट के अलावा भी कुछ पॉइंट ऐड करके आप हमें अपने आंसर को भेजते हो तो हमें चीज़ों को और जानने का मिलता है, जानने का मौका मिलता है कि आप जो है कितने गहराई तक चीज़ों को सोच पा रहे हो। क्योंकि कमीशन जो है, मैं बार-बार कहते आया हूँ, कमीशन औरों से अलग आपको ढूंढ रही है। आपका सिलेक्शन का आधार यह होता है कि आप औरों से अलग क्या लिख रहे हैं। जो मैं बता रहा हूँ, जो बच्चे इस वीडियो को देखेंगे वो तो इस पॉइंट को ऐड करेंगे ही, वो लिखेंगे ही, लेकिन आप इसके अलावा क्रिएटिव होके क्या और अपने सजेशन दे सकते हैं, वही आपका कंटेंट होगा, आपके अपने ओर से तैयार किया गया जो मटेरियल है वह होगा। तो आप अपने आंसर को अपनी भाषा में लिखिए, अपने वर्डों में लिखिए, हमें लिख के भेजिए। अगर आपके आंसर में सुधार की आवश्यकता है तो हम उसे सुधार के लिए बताएंगे। और शुरुआत किसी भी चीज़ की कठिन होती है, शुरुआत इस रूप में कि शुरुआत कोई भी हो वह आसान नहीं होती। जब आप लिखोगे तो आपको कंटेंट नहीं मिलेगा कहीं।
हो सकता है कि इससे बेहतर कंटेंट आपको मिले। तो यह आपके लिखने के प्रयास का जो दर है उस पर निर्धारित करता है कि आप क्या लिखोगे, और यही प्रैक्टिस आपकी आपके एग्जाम में काम आती है। वहाँ पर आपको सोचने का मौका नहीं मिलता। आप जितना घर पे प्रैक्टिस किए रहोगे, जितना एग्जाम के हॉल के बाहर प्रैक्टिस किए रहोगे, वही काम आपका काम आता है, वही आप वहाँ पे प्रस्तुत कर पाते हो। तो ये आपके जो थे आपदा प्रबंधन एवं जो न्यूनीकरण प्रभाव था उसके संदर्भ में आप क्या-क्या तैयारियां कर सकते हो, क्या-क्या पॉइंट कलेक्ट कर सकते हो, उसके संदर्भ में हमने देखा। इसके अलावा अगर हम देखें तो इसमें एक क्वेश्चन का थर्ड पार्ट जो पूछा था, सहयोगात्मक दृष्टिकोण किस रूप में होगा। तो सहयोगात्मक दृष्टिकोण इस रूप में आप जानिए, ये आपके लिए एक्स्ट्रा है जिसको आप लिख सकते हो, मेंशन कर सकते हो कि बाढ़ जब आता है तो वह सिर्फ एक क्षेत्र विशेष को प्रभावित नहीं करता, वह आसपास की जो अर्थव्यवस्था है, जो उससे सटे हुए राज्य हैं, वो वो भी प्रभावित होते हैं। तो इसमें इससे निपटने के लिए जो सबसे बड़ी व्यवस्था यह होनी चाहिए कि दो राज्यों के बीच में अंतर समन्वय होना चाहिए, दो राज्यों के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, इंटर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, तब जाके जो पॉलिसीज बनेंगी वह काफ़ी इफेक्टिव होंगी, काफ़ी कारगर होंगी। तो सहयोगात्मक दृष्टिकोण में आप अंतर सहयोगात्मक जो दृष्टिकोण है उसको अपना सकते हैं। इसके अलावा आप सार्वजनिक निजी भागीदारी, जिसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में यह भूमिका इस रूप में महत्वपूर्ण हो जाती है कि सरकार के ऊपर जो संसाधनों का बर्डन है वह कम होता है। इसमें स्टेक आपके पब्लिक भी है, सरकार भी है, स्टेक आपका प्राइवेट भी है, तो इससे जो इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता है वह काफ़ी सस्टेनेबल होता है और यह मॉडल पूरे वर्ल्ड में अपनाया जा रहा है, खास करके आपदा प्रबंधन संबंधी क्षेत्रों में। तो सहयोगात्मक दृष्टिकोण से आपका ये पॉइंट भी काफ़ी कारगर हो सकता है, जिसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। इसके अलावा जैसे हमने कम्युनिटी प्रिपरेशन की बात की, सामुदायिक भागीदारी, यह किसी भी आपदा प्रबंधन के लिए ये एक जो होता है, कह सकते हैं आपकी एक रामबाण उपाय हो सकता है, जिसमें लोग तत्पर होते हैं और लोग जो होते हैं उस चेतावनी से, उस घटना से प्रभावित होते हैं, तो लोग प्रोएक्टिव होते हैं उस घटना से निपटने के लिए। तो इससे सरकार को भी कम नुकसान होता है और जो पब्लिक है, जो वहाँ के लोग निवासी हैं, वह भी काफ़ी कम रूप में प्रभावित होते हैं, कभी कम कम मात्रा में प्रभावित होते हैं। तो यह पॉइंट है आपके सहयोगात्मक दृष्टिकोण में। तो यह सारी पॉइंट है जिसमें आप अपने जो कंटेंट पार्ट है उसको लिख सकते हो। कंक्लूजन में आप लिख सकते हो कि जो तैयारी है, जो रोकथाम है, वह ध्यान, उस पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है और इसको सतत रूप से विभिन्न सरकारी नीतियों के माध्यम से हम डेवलप कर सकते हैं, जिसमें जो एक मल्टी मल्टी डायमेंशनल अप्रोच होता है लोगों के बेनिफिट के लिए, वह अपनाया जा सकता है। तो रोकथाम, तैयारी, प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया मतलब वही रिस्पॉन्सिव होना, प्रोएक्टिव होना, पर पुनर्ध्यान केंद्रित करते हुए एक व्यापक और बहुहितधारक दृष्टिकोण को लागू करके बिहार बाढ़ के प्रभाव को कम कर सकता है और जो रिजिलियंसी है, जो लचीलापन है, उसको बढ़ा सकता है। जो आप कह सकते हैं कि जो मात्रा हानि की हो सकती थी उसमें कमी ला सकता है और बाढ़ प्रवण जो बाढ़ प्रवण क्षेत्र में जीवन और आजीविका की रक्षा के लिए यह तत्पर हो सकता है। तो इस प्रकार से ये सारे पॉइंट हैं जिसको आप कलेक्ट करते हुए अपने इस आंसर को प्रस्तुत करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, आप अपने आंसर को लिख के उस टेलीग्राम चैनल पे अपने आंसर को सबमिट कीजिए। विद इन 72 आवर्स आपको आपका आंसर मिलेगा। इसके अलावा विभिन्न जो मेंस एग्जाम की तैयारी होती है उस अगर आप अपने आंसर लिख कर सबमिट करना चाहते हैं, ये तो आपका फ्री है और इसके अलावा और ये सिर्फ बिहार के लिए है। लेकिन इसके अलावा अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं और अपने आंसर की जो एक रिव्यू चाहते हैं तो हमारा एक पेड ग्रुप है जिसमें चार सौ निन्यानवे रुपये आपसे लिए जाएंगे और आपको आपके ऊपर बाध्यता नहीं रहेगी कि आप किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन लिखेंगे। आपके प्रैक्टिस को हम रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपने अपने आंसर को सुधार कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन करके आप इस आंसर को प्रस्तुत कर सकते हैं, वहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं। और कम्युनिटी सेक्शन में आपको नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कनेक्ट करके हमारे जो प्रोग्राम है, पेड प्रोग्राम है, उससे जुड़ सकते हैं और अपने जो आने वाली तैयारी है इसको उचित स्तर तक ले जा सकते हैं, अपनी जो अंतिम सिलेक्शन है उसको पा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल, अपने स्टडी जोन में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक thank you, thank you so much.